गोपालगंज से Bike चोरी होते ही मिनटों में हो जाता था गायब। Police के लिए बनते जा रहा था सरदर्द, लेकिन Police ने भी चोरों का Game प्लान सेट कर दिया। अब देखिए कि Police ने ऐसा क्या किया कि पाँच चोर गिरफ्तार हो गए। ये सभी चोर चोरी करते थे Bike और कबाड़ी की दुकान में भेज देते थे और कबाड़ी वाला उसे घंटों में सारे पार्ट्स को काट कर बदल देता था और फिर ऐसे ही चलता था सिलसिला। यानी GOPALGANJ Police ने चोरी के तीन गिरोह के सदस्यों को चोरी, Bike की चोरी के साथ गिरफ्तार किया, जहां पर उनके निशानदेही पर छापेमारी की गई, जहां पर गोपालगंज के राजेंद्र बस स्टैंड के पास एक कबाड़ी दुकान में जब छापेमारी हुई तो वहां पर तीन कटे हुए Bike भी बरामद किए गए। आपको बता दें कि इसमें कुल चार चोर और एक कबाड़ी के दुकानदार को गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से तीन Bike और तीन कटे हुए Bike के पार्ट्स बरामद हुए हैं, जबकि दो मोबाइल फ़ोन भी इनके पास से जब्त कर लिया गया है।
कान नाक एवं गला की समस्या से है परेशान तो डॉक्टर अभिषेक कुमार है बेहतर समाधान। ईएनटी सर्जन डॉक्टर अभिषेक कुमार नई तकनीक से दे रहे हैं बेहतरीन सेवाएं। संपर्क करें दवाई वाला मेडिकल डॉक्टर कौशल्या चौक से 10 मीटर पश्चिम, थावे रोड, गोपालगंज।
गोपालगंज के एसपी स्वर्ण प्रभात ने बताया कि Bike चोरों के खिलाफ GOPALGANJ Police के द्वारा मुहिम चलाई जा रही है। इसी मुहिम के तहत उन्हें गुप्त सूचना मिली थी कि शहर के बस स्टैंड के समीप चोरी की तीन Bike को रखा गया है। नगर थाना Police के द्वारा बस स्टैंड में छापेमारी कर तीन चोरी की Bike को जब्त किया गया और कुछ लोगों को हिरासत में लिया गया। उनसे पूछताछ हुई तो उनके पास से कटे हुए Bike के साथ अन्य जो सामान है वो बरामद कर लिए गए। आपको बता दें, गिरफ्तार में नगर थाना, यादवपुर थाना सहित अन्य जगहों के गिरफ्तार अभियुक्त हैं। फिलहाल उन्हें Police न्यायिक हिरासत में भेज रही है। क्या कुछ गोपालगंज के एसपी बता रहे हैं, सुनिए।
पर लगातार Police कार्रवाई कर रही है और इसी कड़ी में एक सूचना मिली थी कि कबाड़ी का दुकान है जहां पर चोरी की Bike को खरीदा जाता है और उसको काट कर उसके पार्ट्स कलपुर्जों को बेचा जाता है। और इसी सूचना पर कबाड़ी दुकान पर छापेमारी की गई और वहां से कटे हुए Bike के काफ़ी पुर्जे बरामद हुए और उसकी निशानदेही पर जो चोरी का गैंग जो Bike को चोरी कर बेचता था उन चार चोरों को गिरफ्तार किया गया है और इनके पास से तीन चोरी की Bike भी बरामद की गई है। और इस तरह से कुल पांच गिरफ्तारी हुई है, जिसमें कबाड़ी वाला भी है और तीन चोरी की Bike और तीन कटा हुआ Bike बरामद हुआ है। और इसमें जो और भी गैंग में शामिल लोग हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी जारी है। ये जो लोग जेल जा रहे हैं इनका आपराधिक इतिहास भी पूर्व से रहा है।
वहीं एसपी ने कह दिया है कि चोरी करने वाले चोरों की अब खैर नहीं, Police ढूंढ ढूंढ कर उन्हें जेल भेजेगी। अगर आप हमारा चैनल यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए, फेसबुक पर तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।